इस वीडियो में हमारे पास Samsung का Galaxy A15 5G है और आपको बताएंगे इसी फॉन के top 65 plus tips और और कुछ hidden feature जिनका यूज़ करके आप इस फॉन को काफी shortcut तरीके से यूज़ कर पाऊगे और काफी बढ़िया बना पाऊगे जैसे कि इस phone का screen off होता है phone का power button आप इसको दोबार प्रेस करते हैं तो phone की flash light को on करा सकते हैं इसी तरह से flash light को बंद कर सकते हो फॉन का जो call background होता है आपको इसको इस तरह से change कर सकते हो जो कि आप screen पर यहाँ पर देख सकते हो तो ऐसे ही बहुत सरी hidden feature इस पॉन मा आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि आज इस वीडियो मा आप जान पाऊगे वीडियो आपके लिए काफी useful हो सकते है अगर आपके पा आपके जाते हैं पर देखने को मिल जाएंगे ती दोल इनपर क्लिक कीज़ी और सेटिंग पर क्लिक कर लिए इस फॉन मा आपको without announcement को call recording का feature देखने को मिल जाता है, आप किसी भी number की auto call record कर सकते हो, इसकलिए phone की डालर को open करने के बाद 3 dot पर click केजिए, यहाँ पर setting पर click कर लिजिए, record call की feature पर जब आप click करते हैं, तो आपको different feature देखने को मिल जाएंगे, तो auto call record आप यहाँ से on कर सकते directly, अगर आप चाहें, तो यहाँ पर यहाँ पर यह set कर सकते हो, केवल उन number की call record होना, जो number phone में save नहीं है, तो यहाँ पर आप चाहें तो उसको भी set करके रख सकते हैं, अगर आप चाहें तो आपको को private number है, उनको set करा तो वो भी आपको option देखने को मिल जाता है, जिसके आ down करने पर तो screenshot नहीं आएगा, बट आप phone का जो volume down बटन है, इसके साथ आप power button को एक साथ प्रेस कर दीजे, आप देखोगे screenshot आजाएगा, इसके लाबा आप skin पर एक tab करके screenshot बना सकते हो, इसके लिए आपको एक feature on करना पड़ेगा, जिसके लिए phone की control center को open करने के बाद pencil icon पर click केजिए, अब edit पर click करेंगे, edit पर click करने के बाद आप देखोगे, आप टेक screenshot का feature मिल जाता है, इसको आप ऊपर की side add कर लेजी, अब आप देखोगे, यहाँ पर यह add हो गया, add पर click केजिए, अब किसी भी area का आपको screenshot चाहिए, तो simple control center को open करने के बाद टेक screenshot पर click क आप इस फोन में पर click करना होगा, यह call हो जाता है, जितना long करना चाहिए, यह long होता जाएगा, तो इस तरह आप इस phone में long screenshot भी बना सकते हो, इसके लाबहा आप इस phone में palm से screenshot ले सकते हैं, जिसके लिए आपको क्या करना है, इस तरह से आपको palm करना है, तो आप देखोगी, पर फिर भी देखने को मिल जाता है पर फिंगर से डाउन करने पर इसकी जोट नहीं आगा पाम को इस तरह से रखे और इस तरह से साइड कर दीजिए तो देखोगे आपको स्कीन सॉट मिल जाता है इस फोन की बॉलिम आप बटन से आप को आंसर कर सकते हो आपके नमर पर कोई आंसर करना है तो फोन का आप बटन प्रेस कर दीजिए आपकी कॉल आंसर हो जाएगी यहां पर आपको कुछ और भी फीचर देखने को मिल जाते हैं जैसे कि आप यहां पर ब्लूटूस से कनेक्टर है और आपने यह वाला फीचर आउन किया हुआ है तो आप ब्लूटूस स इसमें क्या है आपकी कॉल आटमेटिक दो सेकेंड के अंदर आंसर हो जाएगी आप अगर बाइक पर चल रहे हैं तो आपको यह फीचर काफी काम आने बाला है आपको ब्लूटूस करा है अगर आप ब्लूट से कनेक्ट होंगे तो आप आप आसनी से बात कर सकते हो पॉन का आपको क्लिक करना रहेगा इसलाइगा डिफन तरीकी की से कर सकते हैं जिसके आपने इसको सेलेक गया अब आपकी call आने पर या फिर notification आने पर इस तरह से as light देखने को मिल जाएगी अब आप color पर क्लिक करने की बद आप color code select कर सकते हैं जो भी आप color में यहाँ देखने चाहिए अपनी as light के लिए advance पर क्लिक करने की बद इसका temperature कितना high रखना है, कितना low रखना है कितना short मतलब जल्दी यह खतम होना चाहिए या फिर आप देर में इसको खतम कराना चाहते हैं यह भी feature आपको देखने को मिल जाएगा इसको भी आप यहाँ से आके set up कर सकते हैं इसके लाबा आपको यहाँ पर यह भी feature मिल जाएगा, आप चाहते हैं किस app से आपकी notification आने पर यह as light on हो तो आप उसको भी यहाँ से on off करके रख पाएंगे इस फॉन को जब आप purchase करते हैं तो इस फॉन मा आपको app droid set किया हो देखने को मिलता है, तो कुछ लोगों को यह पसंद आता है, कुछ को यह पसंद नहीं आता तो आप चाहें तो सभी apps अपनी home screen पर set करके रख सकते हैं, standard mode का use कर सकते हैं इसके लिए screen पर two finger से pinch in करने के बद आपको setting icon पर click करना हुआ, home screen layout पर click करके आप दोनों ही feature को यहाँ पर देख पाऊगे, अगर आप home screen पर सभी apps को चाहते हैं, तो यहाँ click करके सभी आप home screen पर set कर सकते हैं, इसके लाबा अगर आप चाहें तो spawn में अपनी skin को काफी अच style इस पर आप click करेंगे, यह click करने के बद आपको color pattern का feature देखने को मिल जाएगे, जिसमें आप अपने phone के color pattern है उसको change कर सकते हो, तो पहले इस feature को on कीजी, अब यहाँ पर जब आप apply कर देते हो इसको तो यहाँ पर आपकी phone का control center यहाँ पर नहीं देखा था आपने, यहाँ wallpaper color पर click करने के बद जो wallpaper के अंदर color रहते हैं, उनको select कर सकते हो, तो जो भी आपको अच्छा लगे, आप यहाँ आखे set कर लीजिए, अगर आपको इस फ़र्म में wallpaper बगएरा बगएरा आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, आप यहाँ आप यहाँ पर आके setup कर पाऊगे, इस फ सकते हैं, without app को download किये हो, तो इसके लिए इस स्कीन पर two finger से pinch in करने के बद से setting icon पर click कीजिए, इस कॉल करते हैं, तो आपको hide apps का feature देखने को मिल जाएगा, यहाँ क्लिक करने के बद किसी भी apps को आप select कर सकते हैं, जिसको hide करना चाहें, डन पर click करके आप देखोगे, आपकी home skin से वो apps skype हो जाता है, अगर आप चाहें तो इसको access कर सकते हैं, जिसके लिए पहले वो आपको unhide करना पड़ेगा, तो आप simple यहाँ पर जाने के बद उसको unhide करके done पक्लिक कि जी आप आपकी desktop पर यह मिल जाएगा, फिर आप इसको access भी करस पाएंगे, इस phone की जब आ यहाँ पर आपको मिलता है, media output, जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, तो यहाँ पर क्या होता है, जैसे कि आप अपने फॉन में Bluetooth का use कर रहे हैं, तो आप अपनी Bluetooth को disconnect करने के लिए, यह Bluetooth को बंद करते हैं, तो इसमें क्या है, आपको यहाँ पर click करना होगा, simple आपको on this device click click क तो आपके फॉन की जो audio रहेगी फॉन से सुरू हो जाएगी और जो Bluetooth से बंद हो जाएगी मतलब बंद नहीं होगी Bluetooth connected रहेगी बट जो audio रहेगी वह आप आपके device में on हो जाती है device से अब आप अपने audio को सुन सकते हो जब आप इस फॉन की reset button को प्रेस करते हैं तो यहाँ पर recommended चाहें तो इस फॉन में floating window का यूज कर सकते हैं जिसके आपको reset button ही press करना होगा इस icon पर क्लिक करना होगा जिसकी बद आप देखोगे spread screen का future आपको मिल जाता है इस पर क्लिक कर दीजिए जिसकी बद आप नीची की side में किसी दूर्से apps को open करा लेजिए अब आप देखोगे दो apps आप एक साथ इस फॉन के अंदर यूज कर पा रहे हैं जैसा कि YouTube के साथ किसी और apps को आपको यूज करना हो अब मिनेची के side वाला app आपको इस तरह से जादा area में यूज कर सकते हो आप चाहें तो ऊपर वाले को नीची भी कर सकते हो जिसके इस icon पर क्लिक करके आप इस पर आपको इस तरह से क्लिक करना होगा अब आप देख सकते हो आपको इस तरह से आप इस तरह से आप इसका यूज कर सकते हैं और पीछी के side किसी दूसरे apps का आप यूज कर पाएंगे जैसे कि आप देख सकते हो हमां दो apps यहां पर open हो गया अगर आप चाहें तो इसे mini pop-up में भी डाल सकते हैं जिसके इसी icon पर क्लिक करने के बद इस icon पर क्लिक देजिए अब आप देख सकते हैं यह आपका pop-up में आया से disabled हो जाता है अब किसी भी background के अंदर कुछ भी काम कर सकते हैं यह आपका pop-up में ही रहेगा किसी भी जगह पर आप इसको डारक लिए इस तर option पर क्लिक करने के बद इस call करेंगे तो आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पर navigation bar इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको दौनों ही option मिलेगे अगर आप swipe gesture को set करना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक किजिए आपकी swipe gesture set हो जाएंगी line को भी आप यहाँ सा click करके disable करा सकते हैं अगर आप swipe up करके use करना चाहते हैं तो वह भी feature मिल जाएगा इसके लिए आप more option पर जाने के बाद swipe up from button के लिए side करके रख पाएंगे जिसमें आप button की area की direction से change कर पाएंगे back and home and recent जब आप इस phone की power button को दो बड़ार प्रेस करते हैं कुछ इस तरह ऐसे तो इ advance feature इस पर क्लिक कर लेचे, side button का फीचर देखने को मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके आपको selected रहेगा क्योंको launce camera के लिए आपको open apps कैलिए select करने के बाद इस पर क्लिक करना हुगा, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर torch का feature دेखने को मिल जाएगा, जिसको आप select क कर पाएंगे तो जो भी आपको अच्छा लगे जिसका आपका यूज जादा हो वो आप यहां पर सैट करके रख सकते हैं इस फोन में आपको डॉल एप्स का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है आप चाहें तो इस फोन में डॉल एप का यूज कर सकते हैं जिसके लिए फोन क की एस कीन ऑफ होती और आपका फोन कुछ इस तरह से टेबल पर रखा हुआ होगा साथा है जैसे हैं जैसे फोन को पिकप करते हैं तो इस फटान के आरो जॉटा करना है आप जलग करने पर आपको वहदुन करना होगा उपफार पिकप करना होगे घिसके बादाreno पर किसे इसकी लावा आपको यहां पर कुछ और फीचर देखने को मिल जाते हैं जिनकी बारे में आपको जाना जरूरी है अब जैसे कि आपको मिलेगा अलर्ट वेंड फॉन पिक अप इस वाले फीचर को जब आप करके रखेंगे तो आपकी फॉन पर कोई भी कॉल्स मैसेज या फिर कर देखने को मिल जायगा इस फीचर को अन करने पर आपके फ़ॉनSet को पर को पिक अपकि अब आप करते हैं तो वह था आपके कूलंद को पिक अधी के फिंगर से आपको नहीं मिलता तो आप पाम से इसकिन बना सकते हैं यहां से एक स्टैप बापस आ जाईए आपको यहां पर मिल जाता है बन हेंडिट मूड का फीचर इस फीचर को अन करने पर क्या है आप अपने फॉन को एक हाँ से बहुत आसानी से यूज कर सकते हैं इस आने पर ऊपको आपन डी से यूज कर सकती है अगर आप करना चाहते हैं तो इस आईकन पर क्लिक करने के लिए उसको आप करे कर सकते हैं आपके phone का screenshot आते समय जो आपको navigation देखने को मिलते हैं वो आ रहा है और जो status बार में आपका screen है वो सो हो रहा है तो आप यहां से क्लिक करके उसको भी disable कर सकते हैं आप चाहते हैं आपने कोई भी screenshot लिया वो edit किया एडिट वाला screenshot आपका save रहा है और जिनल वाला तो आप यहां से इस feature को भी on करा के रख पाएंगे तो आपको screenshot की edit option भी यहां पर देखने को मिल जाएंगे जिनको आप यहां से add करके लग सकते हैं इस phone में आपको RAM Plus का future देखने को मिल जाएगा जैसे कि यह phone 8GB वाला है तो 8GB का RAM और भी आप इस phone में प्लस कर सकते हैं तो total 16GB का RAM इस phone का हो जाता है तो अगर आप उसको बढ़ाना चाहते हो तो इस phone की setting को open कीजिए इसको open करने के बदद इस call करने पर आपको देखने को मि यहां पर बढ़ाना है वो आपको करके phone को restart कर दीजिए तो आपको RAM यहां पर expand हो जाएगा जैसे कि 2GB, 4GB, 6GB and 8GB तक का आप RAM यहां पर बढ़ा सकते हो इस phone में आपको dark mood का feature देखने को मिल जाता है जिसको आप schedule कर सकते हैं timer भी set कर सकते हैं dark mood को set करने के लिए phone की setting को open करने के बद display वाले option पर क्लिक करना होगा dark theme पर जब आप क्लिक कर देंगे तो आपका phone पूरा dark mood अन हो जाएगा इस phone में तो यह भी आपको option मिल जाएगा यहां से एक step आपस आ जाईए तो आपको देखने को मिल जाता है motion smoothness का feature जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस पूर्म में आपको 19 Hz का refresh rate देखने को मिलता है तो यहां से आप उसको set कर सकते हैं अगर आप standard पर क्लिक करेंगे तो यह phone automatic 16 Hz क देखने को मिल जाता है जो कि आप display ही option में आके देख सकते हैं जिसको आप यहां से on कर सकते हैं इसमें आप अपने जो इसकीन का temperature है इसके लाबा आपके जो customization है जैसे कि आप कितना इसको temperature को रखना चाहते है high and low वो आप set कर सकते हैं इसको भी आप schedule set कर सकते हैं जिसकी आ amazing feature है इसमोन की इसकी लाबा next update में और भी ऐसे future आने वाले हैं जिनकी बार में इसी चैनल पर आपको पता चलेगा तो ज़रूर से चैनल को subscribe कर लीजिए अच्छा करते हैं आपको यह वाला वीडियो काफी अच्छा लागा होगा वीडियो च्छा लागा हो तो वीडियो को like बूलें तो चली friends मुलेंगे एको नए वीडियो के साथ अब तक के लिए goodbye and take care